नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। आपको बता दें कि एक बार फिर से संजय राउत के ऊपर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। अभी हाल ही में पात्रा चौल घोटाले में उन्हें जमानत मिली थी। उस जमानत के बाद माना जा रहा था कि उनकी मुश्किलें जो है वो कुछ हद तक तो कम होगी, लेकिन अभी मुश्किलें एक बार फिर से तेजी के साथ बढ़ती हुई नजर आ रही है। इस बार जो है उनको 2018 के एक मामले में जो है एक बार फिर से उनके ऊपर गिरफ्तारी की तलवार लटकने लग गई है। दरअसल ये मामला इस वक्त अगर हम आपको बताते चले तो देखिए ये जो है महाराष्ट्र और कर्नाटक सीमा विवाद को लेकर के था जो 2018 के समय पर शुरू हुआ था और इस विवाद को लेकर के एक बार मामला फिर से तुल पकड़ता हुआ जा रहा है और इसी वजह से जो है संजय राउत के ऊपर एक बार फिर से तलवार लटक रही है कि वो जल्द ही गिरफ्तार हो सकते हैं। आपको बता दें कि यहाँ पर देखा जा रहा है कि भाजपाइयों के लिए कड़े रुख रखने वाले संजय राउत की अगर मैं बात करूं तो संजय राउत हमेशा से भाजपा के ऊपर जो है कड़े रुख रखते हैं, लेकिन जब तक वो सत्ता में थे यानी कि जब तक एमवीए का गठबंधन चल रहा था तब तक उनके ऊपर कोई भी कार्रवाई होती हुई नजर नहीं आ रही थी। लेकिन अगर मैं अभी की बात करूं तो देखिए अभी जब से वो सत्ता के बाहर हुए हैं तब से एक के बाद एक मामला जो है वो उनके विपक्ष में नजर आ रहा है और यही वजह है कि यहाँ पर एक बार फिर से उनके खिलाफ जो है बागी सुर सुनाई देने लग गए हैं। बहरहाल इस खास रिपोर्ट को देखने के बाद आप लोग को क्या लगता है, संजय राउत क्या एक बार फिर से जेल के सलाखों के पीछे पहुंच जाएंगे? क्या एक बार फिर से सलाखों के पीछे पहुंच करके वो अपना सारा का सारा किया धराया जो है वो पानी में डुबो देंगे? क्योंकि देखिए यहाँ पर अभी अभी उद्धव ठाकरे को जो है एक नई उम्मीद की किरण मिली थी कि चलिए संजय राउत तो बाहर आए हैं, एक बार फिर से हम कोशिश कर सकते हैं कि सरकार में हम दोबारा वापसी कर सकें। लेकिन माना ये जा रहा है कि जिस तरीके से अब यहाँ पर संजय राउत के ऊपर 2018 का मामला भी शुरू हो चुका है और उसकी सुनवाई और उसके ऊपर जो है कार्रवाई भी जारी हो चुकी है, ऐसे में जल्द ही उनकी गिरफ्तारी तय है। बहरहाल आज के इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। संजय राउत की इस गिरफ्तारी के भरे, अ, बयान को देख करके, समन को देख करके आप लोग को क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।